नमस्कार, स्वागत है आपके अपने YouTube channel stand BPSC में। दोस्तों अभी हम आ चुके हैं सुप्रीम कोर्ट के ऑफिशियल साइट पे और बहुत लोगों का कॉल मैसेज आ रहा है, ठीक। कल भी आया था और आज कुछ लोगों का और भी आया है, उसे क्लियर करना ज़रूरी है। अभी हम सुप्रीम कोर्ट का ऑफिशियल साइट पे आए हैं, ठीक है, आप भी आ सकते हैं। और चलिए आपको आंखों देखा हाल दिखाते हैं कि क्या सच में सुप्रीम कोर्ट का जो सुप्रीम कोर्ट में जो केसेस चल रहे हैं बिहार Anm को लेकर, ठीक है, उसका क्या सुनवाई 13 सितंबर को जो होने वाला है वो नहीं होगा और क्या होगा, अभी पूरा डिटेल अभी आपको हम दिखा देते हैं कि क्या सच है, क्या फैक्ट है, कितना झूठ है। कई लोग शायद हमको मैसेज किए हैं कि यूट्यूब पर न्यूज़ है, कोई कुछ बोल रहा है कि 13 सितंबर को हियरिंग नहीं होगा। तो देखिए सुप्रीम कोर्ट जो न्यायपालिका होता है ना और न्यायाधीश कोर्ट कचहरी का जो मैटर होता है वो मुख से बोली हुई बातों पे नहीं चलता है, लिखित प्रमाण मिलता है, ठीक है। तभी हम चलिए आंखों देखा हाल दिखा देते हैं, ठीक है। हमें कोई केस से मतलब नहीं है, क्योंकि जो टॉप लीडिंग केस होता है उस केस का जो डेट जो दिखाएगा, समझ लीजिए कि बाकी केस जितने होंगे उस सब का सुनवाई भी उसी दिन होगा। तो सबसे टॉप लीडिंग केस कौन है, बाईस सात सौ तीस का है, तो बाईस सात सौ तीस, ठीक। फिर उसके बाद यहाँ पर कैप्चा डाल देते हैं, पाँच पाँच दस होता है, इसको मैंने डाल दिया, ठीक। फिर अब इसको प्रेस करते हैं। अभी आपके सामने देखिए तीन बजकर सोलह मिनट पर ये वीडियो हम शूट कर रहे हैं, ठीक है। और आप आएंगे जैसे ही ऊपर, यहाँ पर देखिए दिखाई देगा आपको, ठीक, ऊपर सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया, ठीक। उसके बाद देखिए डायरी नंबर यहाँ पर है, आप केस नंबर से भी इसको मालूम कर सकते हैं। पिटिशनर का नाम है, रिस्पोंडेंट का नाम है अर्चना कुमारी, ठीक। अब हम व्यू पे क्लिक करेंगे इसका, इसको पूरा डिटेल जानने के लिए, ठीक। बफरिंग हो रहा है, कुछ सेकंड बाद आपके समक्ष आएगा। देखिए अब यहाँ पे डिटेल आ गया, ठीक, यहाँ पे डिटेल आ गया, आपका डायरी नंबर है, ठीक, यहाँ पे, ठीक ना। देखिए यहाँ पे आपका ऊपर करते हैं, चलिए अब देखिए आपके सामने देखिए सब चीज़ आ चुका है, ठीक है ना। डायरी नंबर यहाँ बाईस सात सौ तीस चौबीस है। यहाँ पर पिटिशनर का नाम और रिस्पोंडेंट का नाम लिखा हुआ है, बाकी और डिटेल हम यहाँ पर दिखा देते हैं आपको, ठीक है। डायरी नंबर देखिए फील्ड ऑन तेरह सितंबर, जो टाइमिंग है वो दिखाई दे रहा है, फॉर्म पंद्रह जो भरा जाता है, ठीक है ना, सुप्रीम कोर्ट में वो दिया है। केस नंबर भी आपका दिया हुआ बारह छः सौ छियानवे, आप केस नंबर भी डाल सकते हैं, ठीक है। रजिस्ट्रेशन देखिए कब हुआ है, मई में हुआ है, ठीक है। वेरीफाई कब हुआ है, तीन जून को हुआ है, ठीक। और जो लास्ट सुनवाई भी हुआ है ठीक है, जो अभी प्रेजेंट का जो लिस्ट है, ठीक है ना, और लास्ट सुनवाई इसका तेरह अगस्त को जो था उसमें दिया है ऑनरेबल जस्टिस जो थे, ठीक है, और उनका नाम यहाँ मेंशन है। अब उसके बाद हम नीचे और देख लेते हैं, ठीक, स्टेटस देखेंगे तो स्टेटस में पेंडिंग है, ठीक है, पेंडिंग अभी सुनवाई नहीं हुआ है, तेरह अगस्त वाला ये अभी दिखा दिखाई दे रहा है। और जो टेंटेटिव यानी संभावित केस का जो सुनवाई होने वाला है वो तेरह सितंबर दिखा रहा है, तो कहाँ से अभी तो कुछ नहीं हमको यहाँ पर दिखाई दे रहा है, ठीक है ना। सर्विस मैटर जो भी चीज़ है, कैटेगरी है, रिक्वायरमेंट को लेकर सब चीज़ यहाँ समक्ष है। तो ये जो बातें हैं, जो भी चीज़ें यहाँ पर लोग बोल रहे हैं, ठीक है, अभी वो समझ लीजिए सपने दिखाने वाली बात है, ऐसा भी कुछ भी नहीं हुआ है, ठीक है। जैसा होगा आप खुद चेक कर लीजिएगा, सुप्रीम कोर्ट में आपको मालूम चल जाएगा। बाकी कोई भी कुछ बोलता है कि सुनवाई नहीं होगा, ये होगा, दिस डेट होगा, तो पता नहीं वो लोग ऐसे क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि आपको आंखों के सामने दिखाई दे रहा है कि जो संभावित तिथि है वो तेरह सितंबर है, ठीक है। और कोर्ट है भाई, कोर्ट जब तक लिखित प्रमाण, लिखित साक्ष्य नहीं मिलता है तब तक किसी चीज़ों की सुनवाई नहीं होती है। कोई भी ऐसे मुंह उठाकर बोल दिया तो ऐसे उसको फेंकू बोलते हैं, ठीक है ना। बाकी जो चीज़ें हैं वो आपके समक्ष हैं। सुनवाई का जब तक डेट यहाँ पर जो शो करेगा वही माना जाएगा, बाकी अगर कोई कुछ मुख से बोलता है वो गलत बोल रहा है, ठीक ना। तो बाकी अब समझदार हैं, बचिए इन सब चीज़ों से, अफवाहों से, र्यूमर से बचना है। अपना पढ़ाई कीजिए, इस महीने में बहाली भी आने वाले हैं, ठीक है, ए एन एम का आने वाला है, ड्रेसर का आने वाला है, और चौंतीस सौ समथिंग जो बहाली है जी एन एम का आने वाला है, ठीक है। तो इसमें चार पांच पोस्टों की पोस्ट है स्वास्थ्य विभाग का, वो भी बहाली आने वाला है। तो आप पढ़ाई तैयार अपना शुरू कर दीजिए। इसका सुनवाई अभी क्लियर नहीं होगा। कुछ लोग बोल रहे हैं कि तेरह सितंबर को फाइनल हो जाएगा, तेरह सितंबर को यह फाइनल बिल्कुल भी नहीं होगा। क्यों नहीं होगा तेरह सितंबर को फाइनल? क्योंकि बिहार सरकार अपना एक भी अभी तक पक्ष नहीं रख पाई है। आपको लगता है कि एक हियरिंग में बिहार सरकार की बात क्लियर हो जाएगी? नहीं लगता है, ठीक। एक हियरिंग में बिल्कुल भी अपनी बिहार सरकार बातें ख़त्म नहीं कर पाएगी, क्योंकि आपको मालूम है दोस्तों चुनावी है, ठीक है, और चुनावी मुद्दे को लेकर बिहार सरकार अपना रोटी पूरा सेकेगा, उसको अपना वोट बैंक भी तो लेना है ना, तो ये सब चीज़ें हैं। बाकी आप लोग समझदार हैं कि जिस तरह बिहार सरकार आपके साथ कर रही है, एक नौकरी के लिए तड़पा रही है, आप भी अपने वोट का कीमत ज़रूर दिखाएंगे इस बार, ठीक। एक वोट से आप बहुत कुछ कर सकते हैं, तो ये सब चीज़ें हैं। बाकी महिला सशक्तिकरण की सब कोई बात करता है, सब कोई लीडर बात करते हैं, लेकिन महिलाओं की जब हक की, अधिकार की, एजुकेशन की और रोज़गार की बात आती है तो कोई उस पर सवाल नहीं करता है।
ठीक ना। तो ये सब चीज़ों को देखकर आप ज़रूर जवाब देंगे और इन सब चीज़ों से बचे। ये जो चीज़ें हैं ये सब अफवाह है। पूरा आप देखिए, आपके समक्ष जो भी चीज़ें दिखाई दे रहा है देख सकते हैं पूरा डिस्प्ले पर कि 13 सितंबर का ही डेट दिखाई दे रहा है। बाकी जो लोग बोल रहे हैं वो पता नहीं कैसे बोल रहे हैं। एडवोकेट लोगों से तो और भी जो क्वालिफाई के लीडर हैं उन लोगों ने भी बात किया कि हाँ सुनवाई जो है होगा, सुनवाई 13 सितंबर को होगा, ये फैक्ट है, उन लोगों ने भी बताया और भी बहुत लोगों ने बात किया, ठीक है, फ़ोन के माध्यम से। तो फिर जो लोग ये बोल रहे हैं कि 13 सितंबर को हियरिंग नहीं होगा, क्यों नहीं होगा, अब बाकी अब समझदार हैं, ठीक है, ज़्यादा इसमें क्या बोला जाए। और भी जो केसेस हैं, और भी जो केसेस हैं उसमें भी आप देख सकते हैं, लेकिन बाकी हमें और केसेस से मतलब नहीं है, क्योंकि जब टॉप लीडिंग केस जो मेन केस होता है, ठीक है ना, यहाँ पर जो मेन केस है देखिए, इस केस का जो सुनवाई का तारीख होगा उसी दिन सभी केसों की सुनवाई सुनी जाएगी, सभी केसों की बात रखी जाएगी, सभी केसों के जो एडवोकेट होंगे अपना बात रखेंगे, प्रस्ताव रखेंगे, ठीक है, अपने बहस के दौरान। बाकी कोई केस है, बिहार सरकार भी का भी केस है, तो जिस दिन इस केस का सुनवाई होगा उसी दिन उस केस का भी सुनवाई होगा, ठीक है। तो टॉप लीडिंग जो केस होता है उसका महत्व होता है, ठीक है। हाँ, ये अलग बात है कि एक ही दिन सभी केसों का सुनवाई होता है और बोलने का मौका सभी एडवोकेट को दिया जाता है। जितने भी एस एल पी हैं, अगर पांच एस एल पी हैं, सबका मुद्दा एक है और उसमें जो मेन सीनियर होंगे, ठीक है ना, वो अपनी बात रखेंगे, उससे थोड़ा कम सीनियर होंगे वो अपनी बात रखेंगे। लेकिन यहाँ पर सबसे बड़ा एडवोकेट तो बिहार सरकार ने रख लिया है और क्वालिफाई की इतनी औकात भी नहीं है कि वो अपने पैसे से उतना बड़ा एडवोकेट रख ले, ठीक है ना, क्योंकि यहाँ पर बहुत बड़ा कुछ हो रहा है, झोल झाल वाली बात है, इन सब चीज़ों से बचना है। कई लोग ऐसे कल मैसेज भी किए थे, कॉल भी किए थे और बहुत सारे हमारे साथी यूट्यूबर हैं, सब नहीं, एक यूट्यूबर है वो बहुत अच्छे हैं, ठीक है, उनके मुताबिक भी वो भी प्रस्ताव अपना रखे, हमने भी रखा, ठीक है। तो बाकी अब समझदार हैं, जैसा भी होगा आपको ये निर्णय लेकर करना होगा, कोई भी कदम बढ़ाएंगे। तेरह सितंबर का यहाँ पे डेट जो अनाउंस किया गया है, जो कंप्यूटर जनरेटेड के माध्यम से, इस पर विश्वास रखें। जो भी चीज़ होगा यहाँ पर जो शो करेगा वही मान्य होगा, बाकी कोई अगर मुख से बोल रहा है तो वो गलत है, ठीक, ओके। फिर जैसा होगा वैसा हम ज़रूर आपको बताएंगे। Take care, bye bye.